बीजेपी प्रदेश कार्यालय में प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल की प्रेस वार्ता आयोजित की गई, जहां सीटीईटी बीटीईटी उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को बीजेपी ऑफिस बुलाया गया। नियोजन में देरी को लेकर उत्तीर्ण अभ्यर्थियों में आक्रोश था, क्योंकि दो हज़ार बीस का चुनाव रोजगार के मुद्दे पर हुआ था। तेजस्वी ने पहले कैबिनेट के माध्यम से सरकारी नौकरी देने की घोषणा की थी। एनडीए के सरकार में बिहार में दो लाख पैंतीस हजार सरकारी नौकरी खाली थी, जिसमें एक लाख पंद्रह हजार शिक्षा विभाग में खाली पद थे। आज के शिक्षा मंत्री ने उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के लिए नौकरी की मांग की थी। उस समय वह राजद के विधायक रहे तो नीतीश कुमार पर दबाव बनाते तो सरकारी नौकरी की वैकेंसी निकाली जाती। सरकार बदलने के बाद सरकारी नौकरियों का मेला लगा रहा है और उन लोगों को नियुक्ति पत्र दिया जा रहा है जो पहले ही ज्वाइनिंग कर चुके थे। नीतीश कुमार उस समय तेजस्वी के बात का मजाक उड़ाते थे। नीतीश कुमार तेजस्वी को कहते थे कि दस लाख नौकरी तुम्हारे बाबूजी जेल से लाकर देंगे क्या?
बैठेंगे साथे करवा दो भाई, साथे बैठेंगे।
तेजस्वी जी जानते हैं कि वह दस लाख का झूठ बोले थे, उनको भी उम्मीद नहीं थी, तो उन्होंने कम से कम युवाओं को बरगलाने के लिए दिया था। हम वह विवाद राजनीतिक विवाद है, वह हम राजनीतिक रूप से निपटेंगे। लेकिन जो दो लाख चौंतीस हजार सरकारी नौकरियां और उसी के ये जो तीस हजार नौकरियां बांटी गई हैं उसी का एक हिस्सा वह हम सब पहले दे दिए थे और दोनों ने मिलकर दिया था, और उसी को दोबारा तेजस्वी जी के पास दिखाने के लिए आ, किया जा रहा है। एक चूंकि दोनों दल का आपस में विलय होना है, माननीय नीतीश जी को जाना है, आश्रम में जाके राजद के नेताओं को ट्रेनिंग देनी है, तो उसको देने से पहले वह तेजस्वी जी को सभी पुराने नौकरियों का चेहरा दिखा दे रहे हैं कि देखो दो हज़ार बीस के बाद इनको हमने भाजपा के साथ नौकरी दिया था, आप भी इनसे जा।